यदि आप भी दसवीं कक्षा के स्टूडेंट हैं और आप भी सर मैट्रिक एग्जाम दो हज़ार तेईस में देने जा रहे हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे दसवीं कक्षा के मैथमेटिक्स का ऐसा इम्पोर्टेंट vvi objective question जो कि आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा दो हज़ार तेईस में हंड्रेड परसेंट पूछे जा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गवाए पहला क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। है दोस्तों, आज का पहला सवाल त्रिकोणमिति से लिया गया है और सवाल में हमसे पूछा गया है कि यदि रूट अंडर दो कॉस थीटा बराबर एक हो तो थीटा का मान क्या हो जाएगा। कैसे बनाते हैं ऐसे क्वेश्चनों को, तो सबसे पहले आप सभी को लिखना होगा कि कॉस थीटा बराबर वन, तो यहाँ पे हम छोड़ दिए हैं रूट अंडर दो को और रूट अंडर दो यहाँ पे गुना में था। मैथमेटिक्स का नियम होता है कि गुना वाले चिन्ह बराबर के उधर जाने पर भाग में चेंज हो जाते हैं। यहाँ पे भाग में रूट अंडर दो हो जाएगा। अब आप ही बताइए कि कॉस में कितने डिग्री का मान एक बटा रूट अंडर दो होते हैं। यदि आप सभी मान सरणी को याद किए होंगे तो मालूम होगा कि कॉस में पैंतालीस डिग्री का मान एक बटा रूट अंडर दो होता है, इसलिए क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर इक्कीस को देख लेती है। दोस्तों, क्वेश्चन में इक्कीस कहता है कि यदि अल्फा कोमा बीटा द्विघात बहुपद एफ एक्स में दिया गया है x square plus three minus three x plus five के मूल हो तो एक बटा अल्फा प्लस एक बटा बीटा का मान क्या होगा। सबसे पहले आप सभी को एक बटा अल्फा यहाँ पे दिया गया था, एक बटा अल्फा और एक बटा बीटा, इसे हमें सॉल्व करना होगा। देखिए अल्फा बीटा को सॉल्व करेंगे तो ये अल्फा इंटू बीटा हो जाएगा और ऊपर हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा। आप सभी को बता दें कि अल्फा प्लस बीटा का फार्मूला माइनस बी बटा ए होता है, है ना जी, और अल्फा इंटू बीटा का फार्मूला सी बटा ए होता है। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि ए से ए को कटा देंगे तो यहाँ पे बचेगा माइनस बी बटा सी, और बी का तो मान ऑलरेडी माइनस है तीन, तो माइनस और माइनस मिलकर प्लस तीन हो जाएगा। उसके बाद में हमें चाहिए ए का मान, सॉरी सी का मान, और सी का मान क्वेश्चन में पाँच है तो हम यहाँ पे लिखेंगे पाँच। इस प्रकार से क्वेश्चन का सही जवाब तीन बटा पाँच हो जाएगा। आइए ऑप्शन के अकॉर्डिंग देख लेते हैं तीन बटा पाँच है या नहीं, तो तीन बटा पाँच ऑप्शन सी में है, अतः क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। उसके बाद में कहता है यदि द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो के दोनों मूल बराबर हो तो द्विघात समीकरण का विविक्तर डी बराबर क्या होगा। याद रखिएगा, जब भी द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो के दोनों मूल यदि बराबर होंगे ना जी, तो द्विघात समीकरण यानी d बराबर जीरो होगा, क्योंकि मूल बराबर होने के लिए d यानी विविक्तर का मान जीरो के बराबर होना चाहिए। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन में तेईस से पूछा गया है कि कार्तीय तल में स्थित किसी बिंदु तीन कोमा माइनस चार में कोटि का मान क्या हो जाएगा। दोस्तों कोटि का मान या भुज का मान कैसे पता करते हैं, तो देखिए एक होता है एक्स, दूसरा होता है वाई। एक्स को हम लोग भुज कहते हैं, क्या कहते हैं जी, भुज कहते हैं। वाई को हम लोग कोटि कहते हैं, वाई को हम लोग कोटि कहते हैं, ठीक है जी। अब यहाँ पे पूछा गया है कि बिंदु तीन कोमा माइनस चार, तीन कोमा माइनस चार में हमें बताना होगा कोटि का मान। तो कोटि तो हम लोग वाई वाले मान को बोलते हैं, और पहले होता है एक्स बाद में होता है वाई, इसलिए कोटि का मान पूछा जाएगा तो दूसरा वाला आंसर हो जाएगा। यदि इसी क्वेश्चन में हमसे भुज का मान पूछ लिया जाता तो क्वेश्चन का सही जवाब यहाँ पे तीन हो जाता। फिलहाल हमसे कोटि का मान पूछा गया है यानी वाई वाला, और वाई वाला मान माइनस चार है, इसलिए क्वेश्चन का सही जवाब माइनस चार होगा। उसके बाद में कहता है यदि किसी घनाभ की लंबाई एल, चौड़ाई बी और ऊंचाई एच हो तो घनाभ का आयतन क्या हो जाएगा। आप सभी को बता दें कि घनाभ का आयतन का फार्मूला लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई होता है, जिसे शॉर्टकट में एल बी एच के नाम से जाना जाता है। तो एल बी एच यानी लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई ऑप्शन ए में है। अतः हम कह सकते हैं कि घनाभ का लंबाई का आयतन का जो फार्मूला हो जाएगा वो एल बी एच होगा। यदि इसी क्वेश्चन में पूछ लिया जाता यदि किसी घनाभ की लंबाई एल, चौड़ाई बी और ऊंचाई एच है तो घनाभ का विकर्ण क्या हो जाएगा। तो यदि विकर्ण पूछा जाता तो रूट अंडर लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर प्लस ऊंचाई का स्क्वायर हो जाता। उसके बाद में यदि इसी क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि घनाभ का कुल पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है तो two into L B plus L H plus B H हो जाता, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। चलिए इसी प्रकार से अगला सवाल क्वेश्चन नंबर पच्चीस को देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पच्चीस कहता है त्रिभुज ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है, है ना, जिसका कोण बी नाइन्टी डिग्री है, कोण ए बराबर चालीस डिग्री है, कोण सी का मान बताइए। देखिए काफ़ी ही आसान है। जब पहला कोण हमारा नाइन्टी डिग्री है, दूसरा कोण हमारा चालीस डिग्री है, तीसरा कोण हमें बताना है। और आप सभी को मालूम होगा कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल एक सौ अस्सी डिग्री होता है। जब नब्बे डिग्री और चालीस डिग्री दे दिया गया है तो ये टोटल एक सौ तीस डिग्री हो जाएगा। अब हमें इसमें कितने संख्या को ऐड करना है कि टोटल मान एक सौ अस्सी के बराबर हो जाएगा। तो सिंपली से क्या करेंगे, एक सौ अस्सी में से एक सौ तीस को माइनस करेंगे, हमारा क्वेश्चन का सही जवाब पचास डिग्री आ जाएगा और पचास डिग्री ऑप्शन डी में है, अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी होगा।
अगला सवाल क्वेश्चन नंबर छब्बीस कहता है टेन पच्चीस डिग्री इंटू टेन बीस डिग्री टेन पैंसठ डिग्री इंटू टेन सत्तर डिग्री का मान क्या हो जाएगा। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, टेन पच्चीस को तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा टेन इंटू नब्बे में से यदि पच्चीस हटाएंगे तो जाहिर सी बात है पैंसठ बचेगा और यहाँ पे हमें लिखना होगा टेन पैंसठ, ठीक है जी। उसके बाद में फिर से है टेन बीस, तो लिखेंगे टेन इंटू नब्बे में से बीस हटाएंगे तो जाहिर सी बात है टेन सत्तर बचेगा। उसके बाद में यहाँ पे आपको सेम टू सेम टेन सत्तर लिख देना होगा। अब यहाँ पे एक फार्मूला का हम लोग यूज़ करते हैं, वह फार्मूला कुछ इस प्रकार से होता है कि टेन इंटू नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है जी, तो आपका आंसर कॉट थीटा होता है। थीटा का मान यहाँ पे पैंसठ है तो हम यहाँ पे पैंसठ लिखेंगे, इंटू में है टेन पैंसठ, इसे भी हम लोग सेम टू सेम लिखेंगे। उसके बाद में इंटू में देखिएगा तो टेन इंटू नब्बे माइनस सत्तर बराबर ये हो जाएगा कॉट सत्तर और यहाँ पे ऑलरेडी टेन सत्तर दिया गया है, ठीक है जी। दोनों को हम लोग दूसरे कोष्ठ में बंद करेंगे। अब यहाँ पे एक फार्मूला आता है कि टेन थीटा गुने कॉट थीटा का मान एक होता है, तो हम यहाँ पे एक लिखेंगे, कोस हटेगा तो गुना और टेन सत्तर गुने कॉट सत्तर का मान भी एक हो जाएगा। जब एक में एक गुना करेंगे तो प्राप्त आंसर एक ही होगा और एक ऑप्शन बी में दिया गया है, अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा जी। इसके बाद में अगला सवाल कहता है त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज पी क्यू आर में दिया गया है कि ए बी बटा पी क्यू बी सी बटा आर पी है, तो कौन सा कथन सत्य होगा। आसान शब्दों में पहले हमें दो त्रिभुज की रचना कर लेनी होगी। पहला त्रिभुज का नाम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ए बी सी रखेंगे, दूसरा का नाम यहाँ पे पी क्यू आर दिया गया है। कहता है कि ए बी बटा बी सी। अब ए बी बटा बी सी को कैसे चिन्हित करेंगे, तो देखिए ये हमारा ए बी, दूसरा हो जाएगा बटा पी क्यू, पी क्यू हमारा ये है। फिर कहता है बी सी, यानी यहाँ पे कौन से कोण की बात किया गया, बी सी में बी की। उसके बाद में आर पी, तो आर और पी यानी ये वाला कोण, तो यहाँ पे कोण पी है, यानी जो है कोण बी बराबर हो जाएगा कोण पी के। चलिए ऑप्शन में देख लेते हैं, कोण बी बराबर कोण पी ऑप्शन डी में दिया गया है, अतः क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस कहता है निम्नलिखित में से कौन सी अभाज्य संख्या है। आप सभी को जानकारी के लिए बता दें कि वैसी संख्या जिसमें स्वयं और एक के अलावा कोई अन्य संख्या से भाग नहीं लगता है, ऐसे सभी संख्याओं को हम लोग अभाज्य संख्या कहते हैं, जो कि ऑप्शन सी में है, जैसे कि ग्यारह। उसके बाद में कहता है कि one plus cot square theta बटा one plus tan square theta का मान क्या हो जाएगा। सबसे पहले आप सभी को बता दें कि one plus cot square theta का जो फार्मूला होता है वह होता है कोसेक स्क्वायर थीटा। उसके बाद में one plus tan square theta का जो फार्मूला होता है वो सेक स्क्वायर थीटा होता है।
अब कॉसेक स्क्वायर थीटा का फार्मूला एक बटा साइन स्क्वायर थीटा होता है। उसके बाद में सेक स्क्वायर थीटा का फार्मूला एक बटा कॉस स्क्वायर थीटा होता है, ठीक है जी। अब इसे हमें गुना में चेंज करना होगा। ऊपर दिया गया था एक बटा साइन स्क्वायर थीटा, तो सेम टू सेम लिखेंगे। जब गुना करेंगे तो नीचे वाला कॉस स्क्वायर थीटा ऊपर चला जाएगा, ऊपर वाला एक नीचे आ जाएगा। एक से एक जब कटा देंगे तो यहाँ पे बचेगा कॉस स्क्वायर थीटा बटा में बचेगा साइन स्क्वायर थीटा। और आप सभी को बता दें कि कॉस स्क्वायर थीटा बटा साइन स्क्वायर थीटा बराबर में होते हैं कॉट स्क्वायर थीटा, इसलिए क्वेश्चन का सही जवाब कॉट स्क्वायर थीटा होगा, जो कि ऑप्शन डी में है। उसके बाद में कहता है एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर है तो उस वृत्त की त्रिज्या क्या हो जाएगी। देखिए वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर है तो वृत्त का परिमाप क्या होता है जी, तो टू पाई are होता है, और क्षेत्रफल कितना होता है तो ये पाई आर स्क्वायर होता है। अब हमें बराबर करना होगा, पाई से पाई कट हो जाएगा, एक आर से एक आर कट जाएगा, ठीक है जी। तो यहाँ पे केवल बचेगा दो और यहाँ पे बचेगा आर, यानी त्रिज्या आर का मान दो मात्रक होगा। दो मात्रक यहाँ पे ऑप्शन बी में है, अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर इकतीस क्या कहता है कि बिंदु ए में दिया गया है दो कोमा तीन की दूरी मूल बिंदु से क्या होगी। काफ़ी ही ज़्यादा लाजवाब क्वेश्चन है, आप सभी को बता दें कि दूरी ज्ञात करने का आसान formula root under x square plus y square होता है। देखिए एक्स का मान यहाँ पे दो है तो दो का स्क्वायर करेंगे चार हो जाएगा, वाई का मान तीन है, तीन का स्क्वायर करेंगे नौ हो जाएगा, नौ में चार को ऐड करेंगे तेरह हो जाएगा और तेरह इकाई ऑप्शन सी में दिख रहा है, अतः क्वेश्चन का सही जवाब रूट अंडर तेरह यूनिट यानी तेरह इकाई हो जाएगा। उसके बाद में कहता है यदि दो संख्याओं का एच सी एफ पंद्रह एल सी एम नब्बे है तो संख्याओं का गुणनफल क्या हो जाएगा। देखिए दो संख्या का एच सी एफ यहाँ पे पंद्रह है तो पंद्रह लिखेंगे, एल सी एम है नब्बे तो नब्बे लिखेंगे। अब पंद्रह में नब्बे से गुना करेंगे तो पंद्रह नवा एक सौ पैंतीस होता है, एक जीरो को हम एक जीरो यहाँ पे लिख देंगे, यानी क्वेश्चन का सही जवाब तेरह सौ पचास हो जाएगा और तेरह सौ पचास ऑप्शन सी में दिख रहा है, अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल क्वेश्चन में तैंतीस कहता है यदि दो थीटा बराबर साठ डिग्री हो तो साइन थीटा का मान क्या हो जाएगा। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, थीटा बराबर साठ डिग्री लिखेंगे और दो जो गुना में आप देख पा रहे हैं ये भाग में हो जाएगा और ये कट के तीस हो जाएगा। अब हमें साइन तीस डिग्री का मान चाहिए। तो दोस्तों यदि आप मान सारणी याद किए होंगे तो मालूम होगा कि साइन में तीस डिग्री और कॉस में साठ डिग्री का मान एक बटा दो होते हैं, इसलिए क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा जी एक बटे दो।
उसके बाद में कहता है आकृति पी ए और पी बी दो स्पर्श रेखा इस प्रकार है कि पी ए बराबर आठ सेमी है, कोण ए पी बी बराबर साठ डिग्री है, तो स्पर्श रेखा पी बी की लंबाई क्या हो जाएगी। आसान शब्द में जानिए कि किसी वृत्त के स्पर्श रेखा की जो लंबाई होती है ना जी, आपस में बराबर होती है। जब एक स्पर्श रेखा की लंबाई क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आठ सेमी है तो दूसरे स्पर्श रेखा की लंबाई भी आठ सेमी ही होगी, यानी क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन ए होगा आठ सेमी। अगला सवाल कहता है दो रैखिक समीकरण के आलेख प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं तब रैखिक समीकरण का हल होगा। याद रखिएगा दो रैखिक समीकरण का आलेख यदि प्रतिच्छेदी रेखा होगा तो रैखिक समीकरण का कोई हल नहीं होता है। अगला सवाल कहता है दो समान कोणिक त्रिभुजों की संगत भुजाओं का अनुपात हमेशा समान रहता है, ये कथन किसका है। याद रखिएगा थेल्स महोदय का कहना था कि दो समान कोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात हमेशा समान रहता है। उसके बाद में कहता है चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग तीन सौ साठ डिग्री होता है या एक सौ अस्सी डिग्री होता है। कमेंट सेक्शन में आप हमें ज़रूर बताइएगा। हम जल्द एक और वीडियो अपलोड करेंगे जिसमें हम आप सभी को इस पी डी एफ का बाकी जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है सभी का समाधान करेंगे। आशा करते हैं आज का यह वीडियो आप सभी को पसंद आया हो। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। ऐसे ही नए नए वीडियो पाने के लिए आप हमारे YouTube channel math and magic tips को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो हे दोस्तों, हम जल्द मिलेंगे ऐसे ही नए नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।